सो, एक छोटी सी वीडियो है जहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाली हूँ जो आप ना देख कर भी समझ नहीं पाते हैं कि आपके मार्क्स क्यों नहीं mocks में बढ़ रहे हैं या फिर Real exams में भी बार बार आपके एक टाइप के मार्क्स आते हैं, आप कट ऑफ के हमेशा इस तरफ ही रह जा रहे हैं, उस तरफ क्यों नहीं जा पाते हैं। तो कुछ चीज़ें हम लोग यहाँ पर शॉर्टली डिस्कस करते हैं। एक बार आज सोचिएगा इन चीज़ों के बारे में और इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करिएगा। Let's begin. तो एक पहली चीज़ मैं आपको बोलती हूँ कि क्या आप प्रॉपर एनालिसिस कर रहे हैं या फिर सिर्फ mocks ही देते हैं। देखिए प्रॉपर एनालिसिस में कुछ चीज़ें आती हैं, जैसे कि आपको परसेंटाइल पे फोकस करना है, आपका परसेंटाइल बढ़ना चाहिए, मार्क्स से फोकस मत करिए। आपका परसेंटाइल जो है ना वो अगर बढ़ेगा अल्टीमेटली आपको नजर आएगा कि मार्क्स में भी इंप्रूवमेंट है, आपको अच्छे मार्क्स ही मिलेंगे। तो परसेंटाइल पे फोकस रखिए कि आपको एक स्टैंडर्ड परसेंटाइल आपका एटीज़ नाइन्टीज़ में ही आना चाहिए, ठीक है। अपने आप को ना लास्ट परफॉर्मेंस से इवेलुएट करने की कोशिश करिए, आपका लास्ट परफॉर्मेंस क्या था, मैं उससे कितना आगे बढ़ा हूँ, ये चीज़ को देखिए, कंपेयर करिए, ठीक है। और अपनी वीक, वीक एरियाज़ को सबसे स्पेशली आप एनालाइज करिए कि कौन से मेरे वीक एरियाज़ हैं। बहुत सारे ऐसे मॉक टेस्ट होते हैं कि जब आप उसके एनालिसिस पार्ट को देखते हैं तो वो स्पेशली दिखाते हैं कि ये आपका वीक एरिया है, इसमें आपने बिल्कुल स्कोर नहीं किया है। तो इस टाइप से पूरा एनालिसिस देखा करिए एक बार अच्छे से, ठीक है। तो वीक एरियाज़ को देखिए और ये भी देखिए कि आप कितने एक्यूरेट हैं। ऐसा तो नहीं कि आके English में आप पूरा का पूरा नेगेटिव मार्किंग करके आ रहे हैं। English में अगर आपने नेगेटिव मार्किंग ही अवॉइड करने की आदत स्टार्ट कर दी ना, मतलब जो आपको बन रहा है, भले दस क्वेश्चन बने, तो जितना आपको बन रहा है उतना ही करने की हैबिट आपने बना ली, तो क्या होगा ना, अल्टीमेटली धीरे धीरे ग्रेजुअली आपके मार्क्स इंप्रूव होंगे, क्योंकि आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा और धीरे धीरे जो आपका दस सही हो रहा था ना वो धीरे धीरे पंद्रह बीस ऐसा होगा, ठीक है। तो आपको अच्छे से एनालिसिस करनी है और जो भी आपने इस वाले मॉक टेस्ट में एनालाइज किया उसको आपको इम्प्लीमेंट करना है in the next mock itself, ठीक है। तो हर मॉक के साथ ये चीज़ करिए और आगे आने वाले मॉक पे उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करिए। दूसरी चीज़ है कि make sure you are not repeating the mistakes, सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है। और जाने अनजाने हम लोग ये चीज़ करते हैं, ठीक है, एक ही एक ही गलती बार बार होती है। हमको पता है कि मुझसे इस टाइप का डेटा इंटरप्रिटेशन नहीं बनता है या मुझसे इस टाइप का पजल जो है वो नहीं बन रहा है, लेकिन मैं उसे उस पर फोकस नहीं कर रहा हूँ, बार बार मॉक टेस्ट ही दिए जा रहा हूँ। तो ऐसा नहीं करना है मुझे। जो भी आपको लगता है ना कि जो मिस्टेक आप बार बार कर रहे हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप उस मिस्टेक को रेक्टिफाई करने की कोशिश करिए, तभी आपको मॉक में, मॉक के मार्क्स में या Real exam के मार्क्स में
इम्प्रूवमेंट ना ज़रूर नज़र आएगा, ठीक है। एक्चुअली हुआ क्या है कि ये वीडियो मैं बीच में रिकॉर्ड कर रही हूँ, बीच की ना फाइव मिनट्स की या टू मिनट्स की वीडियो जो है वो डिलीट हो गई है, तो सिर्फ टू मिनट्स के लिए बियर करिएगा, थोड़ा सा बैकग्राउंड नॉइस आ सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। ट्रैवलिंग के दौरान मैं ये वीडियो फिर से रिकॉर्ड कर रही हूँ, टू मिनट्स की क्लिप। तो स्पीड जो है ना एक्चुअल में आपका बिगेस्ट इशू है। आप अपने आप को ना किसी भी तरीके से अंडर एस्टिमेट या जज मत करिए on the basis of knowledge. आज के ज़माने में ना सबको बनता है सब कुछ, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से लॉग्स हो गया, सब कुछ सबको बन रहा है, डिफरेंस स्पीड क्रिएट कर रहा है, ठीक है। आ, आपको अगर तीन घंटे दे दिए जाएंगे ना पूरे हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए तो आप इजीली कर लेंगे। डिफरेंस वो जो है वो सिर्फ स्पीड की वजह से आ रही है कि कुछ लोग आगे रह जा रहे हैं और कुछ लोग पीछे रह जा रहे हैं। तो आप वर्क करिए स्पीड के ऊपर, ठीक है। और सेक्शनल mocks की मैं हमेशा बात करती हूँ कि These are the best ways to improve yourself, ठीक है। एक्चुअल में जो भी आपके वीक एरियाज़ है ना, उनके आप सेक्शनल मॉक हमेशा दिया करिए। एक्चुअल में हम होल मॉक जब देते हैं ना, तो जो हमारे स्ट्रॉन्गर एरियाज़ हैं उसमें हम हमेशा सेम टाइप के अच्छे मार्क्स पाते हैं, पर जो वीक एरिया है वो वीक ही रह जाता है। तो आप वर्क करिए उन वीकर सेक्शंस पे, ठीक है, हमेशा। जैसे कई बार ऐसा होता था कि Reasoning मेरे कम मार्क्स आ रहे हैं, तो मैं बार बार Reasoning के ही mocks देती थी, एक ऐसे पॉइंट तक जब तक ना आ जाऊँ कि जब तक उसमें अच्छे मार्क्स ना आने लग जाएँ तब तक मैं नहीं छोड़ती थी। और फिर जब होल मॉक देती थी और उसमें अच्छे मार्क्स आते थे ना, तो बहुत अच्छा लगता था, ठीक है। तो without any extra efforts, extra practice on your weaker areas, you are just taking mock test again again, तो वो चीज़ आपको कहीं भी इंप्रूवमेंट नहीं शो कर पाएगा, ठीक है। So leave this right now. And last thing जो यहाँ पर बोल रही हूँ वो है टारगेट बेस्ड प्रैक्टिस करिए, टाइमर बेस्ड। अगर आप किसी बुक से भी प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, तो वहाँ पर जो क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं वो आप टाइमर, टाइमर लगा कर ही प्रैक्टिस करिए।
नेगेटिव मार्किंग को बिल्कुल अवॉइड करिए, ठीक है। और reading habit will help you excel in English, इसलिए रीडिंग हैबिट मत छोड़िए। मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि हर दिन द हिंदू का एडिटोरियल आप रीड करने का हैबिट बनाइए, दो आर्टिकल्स पढ़िए, लेकिन रीडिंग आपको छोड़नी नहीं है, ठीक है। English में ना फ्रेजेस वगैरह जो होते हैं, फ्रेजेस वगैरह के क्वेश्चन कुछ कुछ आ जाते हैं। जैसे मैं खुद बता रही हूँ कि English में सब कुछ बन जाएगा, लेकिन अचानक से अगर कभी फ्रेज रिप्लेसमेंट वगैरह, फ्रेजेस वगैरह से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आ गए तो हम कभी पढ़ते ही नहीं हैं फ्रेजेस वगैरह उतने, तो हमको वो बनेगा ही नहीं। तो अपनी हैबिट बनाइए ना कि आप जिस तरीके से चार पांच वर्ड्स वोकैब डायरी में डेली मेंटेन करते हैं, उस तरीके से आप चार पांच फ्रेजेस भी डेली पढ़ें। एक तो ऐसा टाइम आएगा ना जब आपको एकदम बहुत ज़्यादा फ्रेजेस आते रहेंगे एग्जाम में, उनमें से ही कुछ ना कुछ ज़रूर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हैबिट भी बनाइए। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं ना जो आपको मार्क्स अचानक से आ, आपके साथ वाले शिफ्ट्स जो हुए रहेंगे उसमें फ्रेज के क्वेश्चन नहीं आएंगे, उसमें स्टूडेंट्स अच्छा करके आ जाएंगे, लेकिन आपके वाले में फ्रेज आया और अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपके पूरे फोर टू फाइव मार्क्स ना वहाँ पर चले जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें जो आप जहाँ पे आप लैक करते हैं ना उस पर वर्क करिए। थाउजेंड पजल्स की सीरीज़ आती है Reasoning में, अप्रोचेस देखिए। आपको लगता है ये पजल तो बन ही जा रहा है, बन ही जा रहा है, लेकिन बनना मायने नहीं रखता है प्रीलिम्स के एग्जाम में। आपका स्पीड मायने रखता है कि आपने कितने स्पीडीली उसको बनाया है, ठीक है। बन जाएगा आपसे सब कुछ। जो हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं ना, आपको अगर तीन घंटे का समय दिया जाएगा ना तो आपसे वो हंड्रेड के क्वेश्चंस पूरे बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या मैटर करता है, वहाँ पर स्पीड मैटर करता है, ठीक है। तो थाउजेंड पजल सीरीज जब आप देखते हैं अंकुश लांबा सर की, तो अप्रोचेस देखिए कि किस अप्रोच से कर रहे हैं, हो सकता है उससे आपको बेनिफिट मिल जाए। Quantitativeaptitude में try to do all simplification, approximation, quadratic equation, number series. Starting में ही ये एम बनाइए ना कि मुझे सात से आठ मिनट के अंदर ये पूरे क्वेश्चन करने हैं, जितने ये पंद्रह से बीस मार्क्स के वो स्कोर बूस्टर वाले क्वेश्चन आते हैं, वो मुझे सात से आठ मिनट के अंदर करनी है, ताकि आपके पास डी आई के लिए टाइम बच पाए, ताकि आपके पास अरिथमेटिक के लिए टाइम बच पाए। हम कभी भी अरिथमेटिक नहीं छूते हैं, पर क्यों नहीं छूते हैं, छुएंगे तभी तो ज़्यादा मार्क्स आएंगे। तो क्लियर करिए अपने कॉन्सेप्ट्स, करियर डिफाइनर चैनल है वहाँ से क्लियर कर सकते हैं, कोई और अच्छा चैनल लगता है आपको वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। अरिथमेटिक के कॉन्सेप्ट्स क्लियर करिए। ये सारी चीज़ें जब आप करेंगे ना तो आपको ज़रूर अपने अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये सारे डिफरेंसेस अपने अंदर लाएंगे तभी आप, आप कुछ मार्क्स में डिफरेंस देख पाएंगे। Make difference to see the difference. Okay, so that was all for today my dear aspirants. I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा और इस टाइप के और भी सेशंस मैं लेकर डेली आने वाली हूँ, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर हिट कर लीजिएगा। चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। That was all for today my dear aspirants. कल से हमारा, अ, to do list series start होने वाला है, aiming RRB PO and clerk 2023। ये आपको दूसरे एग्जाम्स में भी हेल्प करेगा। वहाँ पे सिर्फ क्वांट और रीजनिंग नहीं है, वहाँ पे और भी चीज़ें हैं जो कि आपको आगे आने वाले एग्जाम्स में भी हेल्प करेंगी। आपका डेली रूटीन किस टाइप का होना चाहिए, हमने सब कुछ वहाँ पर डिस्कस कर लिया है। So that was all for today. कल से टू डू लिस्ट सीरीज के लिए रेडी रहिएगा। मिलते हैं कल न्यू वीडियो में। That was all for today. This is Sabiya signing off. See you in our next session. Till then stay happy, stay blessed, keep learning and thank you so much for watching.